आपको आज एक कुछ ऐसी चीज़ें बताने जा रहा हूँ आपकी भक्ति के रिलेटेड, स्पेशली आपको पांच ऐसे देवी देवताओं के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनकी अगर आप भक्ति करते हैं, अगर आपकी प्रॉब्लम्स में फंसे हुए हैं, आप किसी समस्या में फंसे हुए हैं और आप उनकी भक्ति करते हैं तो वो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। देखिए, कलयुग में इन देवी देवताओं को वरदान है कि ये बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और भक्तों का बहुत जल्दी बेड़ा पार करते हैं। तो ऐसे कौन कौन से पांच देवता है जानने के लिए मेरा वीडियो पूरा देखें। जय श्री राम। नमस्कार दोस्तों, मैं Astrologer Girish Sharma मेरे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सभी से पहले आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो कि आप मेरे चैनल को देख के, मेरे वीडियो को देख के काफ़ी लोग hanuman chalisa पाठ कर रहे हैं और काफ़ी लोग संकल्प ले रहे हैं। तो रियल में मैं उनका शुक्रगुजार हूं और मेरे प्रभु से अरदास करता हूं, मेरे बाबा से अरदास करता हूं कि जो जो भी मेरे वीडियो को देख के hanuman chalisa शुरू करे हैं, बाबा उन पर कृपा करें। तो सबसे पहले वापस अपन अपने टॉपिक पे आते हैं, ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं करते हुए, कि हमारा ऐसे कौन से पांच देवता हैं हमारे यहाँ पे, वो पांच देवता जो बहुत जल्दी आपकी अरदास सुनते हैं, बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। क्योंकि देखिए, पहले तो क्या हुआ करता था, जब सतयुग था तब देवी देवताओं को प्रसन्न करना बहुत आसान नहीं था, बहुत मुश्किल था, बट लोग बड़े सही हुआ करते थे। उन लोगों के मन में देवी देवताओं को पाने की आस होती थी, ये भोग भोगों के प्रति आस नहीं होती थी। उनको कार, गाड़ी, बंगला ये सब नहीं चाहिए होती थी, उनको सिद्धियाँ चाहिए होती थी। तो वो अरदास करते थे, मतलब अपने ये करते थे प्रार्थना, एक एक साल दो दो साल तक संकल्प करके लगे रहते थे उसमें, और उसके बाद साक्षात भगवान आते थे उनको दर्शन देने। पर चूँकि कलयुग में क्या हुआ, जगह जगह मंदिर बने हुए हैं देवी देवताओं के, और देवी देवता उन पवित्र मंदिर में जो मेन जो स्थान है इनका, वहाँ पे आके वो विराजमान हो गए और वहीं पे आके वो लोगों की कृपा, लोगों पे कृपा करते हैं और उनकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बताऊँ आपको, जो सबसे पहले देवता हैं जो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और जो कलयुग के प्रथम देवता जिनको मैं माना जाता हूँ, उनके बिना कोई भी पूजा शुरू नहीं होती है, उनकी पूजा के बिना कोई भी काम नहीं होता है। कोई भी शुभ काम, चाहे आप घर में शादी हो, चाहे आपके घर में मकान हो, मकान का नांगल हो, चाहे और कोई भी ऐसा घर में प्रोग्राम हो, चाहे नई गाड़ी के लिए हो, आपने नया मकान लिया हो, नया बिजनेस शुरू किया हो, तो इन देवता की पूजा करना बहुत ज़रूरी है। ये हैं श्री ganesh ji महाराज। सभी जय श्री गणेश ज़रूर लिखें, क्योंकि ganesh ji महाराज की पूजा के बिना कोई भी काम संपन्न नहीं होता है, कोई भी काम सफल नहीं होता है। दोस्तों, ये लिखा हुआ है शास्त्रों में, वेद पुराणों में ये लिखा हुआ है कि ganesh ji महाराज की कृपा के बिना कोई भी काम पूरा नहीं होता है। और ganesh ji महाराज कलयुग के ऐसे देवता हैं जो बहुत जल्दी खुश होते हैं। अगर आपकी जॉब के रिलेटेड समस्या है तो ganesh ji महाराज को प्रसन्न करें। ganesh ji महाराज को प्रसन्न करने के तरीके मैं अपने वीडियो में आगे लाता रहूँगा। आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। मेरे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप मेरे व्यू मेरे व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ को लाइक करें और अपने कमेंट्स मुझे बताते रहें। दूसरे जो देवी देव, देवता हैं, जो दूसरे देवता हैं वो हैं hanumanji महाराज। देखिए, सीता माता ने hanumanji महाराज को वरदान दिया था कि आप लाइफ टाइम के लिए अमर रहोगे, चाहे कोई सा भी युग आए, hanumanji महाराज हमेशा रहेंगे और hanuman महाराज हमेशा भक्तों की सेवा करते रहेंगे। देखिए, hanuman chalisa में भी साफ लिखा हुआ है, चारों युग प्रताप तुम्हारा, चारों युग प्रताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा। मीन्स हर युग में इनका प्रताप फैलेगा। इनका प्रताप त्रेता में भी था, इनका द्वापर में भी था, इनका सत में भी था और आज इनका कलयुग में भी है। कलयुग में हर गली गली चौराहे चौराहे पे आपको hanumanji महाराज के मंदिर मिल जाएंगे। ऐसे ऐसे भक्त मिलेंगे आपको hanumanji महाराज के कि पूछो मत। जो अगर आप उनसे पूछोगे तो वो आपको लाइन लिख के दे देंगे, किताब लिख के दे देंगे साहब hanumanji के चमत्कारों की। तीसरे नंबर पे जो है देवी जो देवता वो हैं जल्दी प्रसन्न होने वाले, वे हैं श्री khatushyam बाबा, जिन्हें हम श्याम बाबा भी कहते हैं। ये ऐसे देव देवता हैं कलयुग में जो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। इतनी जल्दी प्रसन्न होते हैं कि अगर आप पहली बार इनके मंदिर में जाते हो तो पहली बार भी आपका काम बना देते हैं। पर वो है कि आपको भाव से जाना पड़ेगा और आपको इनको हारे का सहारा भी कहते हैं। तो जो लोग हारे हुए हैं, जो हर तरफ से परेशान हैं, जिनके पास कोई सॉल्यूशन नहीं है, जो जिनके पास कोई रास्ता ही नहीं है कहीं कुछ जाने का, तो वो इनकी दर पे जाइए। तो इन्हें हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा कहते हैं। जो श्याम भक्त हैं वो कमेंट्स के अंदर हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा ज़रूर लिखें, और जो hanuman भक्त हैं वो जय श्री राम ज़रूर लिखें कमेंट में। और इनके बारे में मैं आगे भी आपको वीडियोस बताऊंगा, काफ़ी वीडियोस बनाऊंगा कि आप देखिए इनका जो मेन मंदिर है khatushyamji का, वो राजस्थान के सीकर में है, खाटू खाटू नगरी है, वहाँ पे इनका मंदिर है और करोड़ों लोग दर्शन करते हैं, करोड़ों, मतलब हर संडे को सैटरडे को मेला बढ़ता है, मान के चलिए लाखों लोग हर सैटरडे संडे को आते हैं। और इनका जो मेन मुख्य मेला है वो फागुन में बढ़ता है, एकादशी या द्वादशी को, जिसमें करोड़ों की संख्या में लोग फागुन के अंदर दर्शन करते हैं इनके। अब देखिए तीसरे देवता जो मैं आपको बताऊं, तीसरे देवता हैं श्री काल भैरव जी। जी श्री काल भैरव जी जो भैरव बाबा के नाम पे जगह जगह इनके मंदिर मिलेंगे और रविवार का इनका दिन होता है। रविवार के दिन इनके मंदिर में आप जाते हो और इनकी सेवा करते हो, इनकी पूजा करते हो तो बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। ये ये भगवान शिव के साक्षात अवतार हैं, रुद्र अवतार हैं भगवान शिव के। और मतलब काशी के कोतवाल भी हैं ये। ये जहाँ जहाँ इनका मंदिर मिलेगा आपको भोलेनाथ का, वहाँ वहाँ बड़े मंदिरों में भैरव बाबा भी आपको मिलेंगे। तो भैरव बाबा से अरदास कीजिए, भैरवनाथ के भक्त जय भैरव बाबा जरूर लिखिए। इनको इमरती जिसे कंगन कहते हैं उसका प्रसाद भोग लगाया जाता है और उड़द की जो कचौरी वगैरह होती है इसका इनको भोग लगाया जाता है, तो ये बहुत प्रसन्न होते हैं। इसके बाद पांचवें नंबर पे जो देवता आते हैं वो हैं shani dev. देखिए कलयुग में क्या है, पाप कर्म बढ़ते ही जा रहे हैं, तो कर्मों का जो फलदाता है, कर्म फल का हिसाब रखने वाले हैं कि किसको क्या देना है, किसने क्या गलत किया है, किसने क्या अच्छा किया है, वो सारी डिपार्टमेंट भगवान ने shani dev को सौंपा है।
तो आपको, अगर आप कलयुग में रह रहे हो, आप कलयुग के अंदर हो, तो आप गलत काम तो करोगे। देखिए, कोई भी इस दुनिया में क्षमा करो, इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है जो कि पाप कर्म नहीं करता। क्षमा करो, कुछ जल्दी हो जाता है, कुछ चला के करते हैं, कुछ बाय डिफ़ॉल्ट हो जाता है, क्योंकि हम ऐसे समाज में रह रहे हैं कि इसमें प्रॉब्लम्स आती ही रहती है और गलत काम करने ही पड़ते हैं। तो अगर आप गलत काम करते हैं या आप नॉर्मल पिछले जन्मों के कर्मों के कुछ हिसाब भी हैं आपके, गलत कामों की लिस्ट बहुत लंबी है, मैं आपके साथ शेयर नहीं करूंगा वो, वो मैं आप हर, हर आदमी अंडरस्टूड है। देखिए, छोटी छोटी चीज़ें होती है, छोटी छोटी चीज़ें होती है। तो आपको शनिदेव को पूजना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शनिदेव बड़े जल्दी प्रसन्न होते हैं और इनकी पूजा करना बहुत ज़रूरी है। स्पेशली जिनके ऊपर साढ़े साती चल रही है, वो hanumanji को, शनिदेव को पूजा करना बहुत ज़रूरी है उनको। तो ये मैं देवी देवता आपको मैंने बताए हैं। इनके अलावा मैं इनमें ब्रह्मा, विष्णु, महेश और माता रानी को मैंने इसमें नहीं लिया है, क्योंकि वो ऐसे देवी देवता हैं जो तो हमारे भगवान हैं, वो उनको मैं इस सीरीज़ में नहीं ले रहा हूँ। वो तो हर युग के में, हर युग के मालिक हैं और हर युग में क्योंकि बनाने वाले, सृष्टि बनाने वाले वही हैं। देखिए, गॉड कहते हैं, गॉड इंग्लिश में मीन्स जी फॉर होता है जनरेटर, ओ फॉर होता है ऑपरेटर और डी फॉर होता है डिस्ट्रॉयर। तो गॉड तो है, जी है ब्रह्मा जी, ओ ऑपरेटर है विष्णु भगवान और डी फॉर डिस्ट्रॉयर है महादेव जी। और माता रानी तो सबकी माता है, वो तो बड़ी दयालु है। तो इनकी तो आपको करनी ही करनी है पूजा, इसमें कोई शक ही नहीं है। बाकी ये पांच देव जो मैंने आपको बताए हैं आज, ये बड़ी जल्दी प्रसन्न होते हैं। अगर आप किसी कोई भी कि इनसे संबंधित कोई क्वेश्चन हो आपका, तो आप कमेंट्स में दे सकते हैं, मैं उसका उत्तर जरूर दूंगा। जय श्री राम।